अपने सामने रखा हुआ भोजन, गरम गरम भोजन हो, दाल हो, चावल, खीर, हल्वा, पुड़ी, जोबी, सब्जी, रखे रखे ठंडा हो जाता है अपने आप, ऐसा कैसे होता है, अपने आप क्यों हो जाता है ठंडा? तो इसका ये होगा, कि उसमें जो अगनी होती है, गरमी का कारण, उसका सुभाव होता है, वो कहीं टिकती नहीं है, अपने आश्रे से निकल जाती है अगनी, अगनीदी प्रकट हो गई, तो मिश्चित है कि वो अवसान तो होगी, बिना प्रकट हुए तो अपने आश्रे में रह सकती है, लेकिन प्रकट होकर कि अगनी, कभी भी अपने आश्रे में नहीं रहती है निकल जाती है निकल जाए ना निकले तो भी समाप्त हो जाएगा महीं मर जाती है अंगारा में है जैसे लकडी में जो भी है जला दिया उसको जलाने के बाद अंगारा अपने आप ठंडा होता जाता है यानि उसकी अगनी सुता बुझती जाती है निकलती जाती है उससे निकलती हुई भी बुझती जाती है बाहर भी नहीं जाती हो वो समाप्त होती जाती है एक तो है कि निकल भी जाती है दूसरी है कि वो समाप्त भी होती जाती यह अगनी का धर्म है जिस किशी भी आश्रे में जहां कहीं भी अगनी है तो अब उसका होगा कि वहां से वो निकलेगी और निकलेगी तो क्या होगा अब जिससे वो निकलेगी उसको उसी तरह सے नहीं छोड़ेगी चुंकि जो आसरे उसका था वो उसके सहयोग से अपनी अवस्था विशेश में था वो निकलेगी तो उसको भंग छिन्भिन करके ही निकलेगी वैसे रहने भी नहीं देगे उसको अब ये नियम जहां जहां कहीं भी अगनी है कर्मी है यानि कि सबका यह यहाल होगा नहीं उसमें भी होता है यानि कि जैसे लोहा गरम कर दिया गरम करने की बाद गो अब निकलेगी तो अब लोहा क्या होता है कठोर हो जाता है ज्यादा पहले कि अब एक चब उतना नरम नहीं रहता है जितने बार उसको गरम किया जाएगा ठंडा होगा उतने बार उसमें दुर बलता आ जाएगी जैनि कुछ ने कुछ भाग वो मार देती है उसको जिसमें भी गुष्टी है जैसे हलवा है हलवा बना लिए है तो दुबारा अगर गरम करते है हलवा इसलिए वो खराब होता है उसमें जहाँ अगनी प्रकट हो रही थी न जब हलवे में तो हलवे को तोड़ रही थी उसमें अब जहाँ भी गुषे गिया तो गरम होती ही जहाँ गुषे गिया तो उसमें तोड़ देगी उसको और तोड़ने की बाद फिर निकलेगी वहां से यहां उससे निकलने के बाद उसको कमजोर तो हो नहीं है चाहे गुशते समय उसने कमजोर कर दिया या निकलते निकलते कमजोर कर दे उसको यहां उसको जलाती, कुछ ने कुछ तो करती है उसको उसके जो भी संयोग होते हैं उसमें अंतर कर डागती है और दूसरी बात है कि जहां उसके अंग बन करके रह रही है उससे यदि वो निकल जाएगी तो उतना तो खुबला पन आई जाएगा उसमें ये बैठी नहीं रहती है निकलती रहती है इसले बोजन जीतना थंडाब होता रहता है उतना खराब होता है जब तक है उसमें गर्मी अभी तो ठीक रहता है और पूरी निकल गई तो वो खराब हो जाता है फिर दुबारे आप जितने जितने बार उसको गरम करेंगे उतना उतना वो दुरवल होता है वो जब भले गरम करके खा लेते हैं लेकिन वो अच्छा नहीं होता है खादे पदार्थ को जितने बार गरम करेंगे उतना उसका जो सक्त होता है कम होता जाता है या विक्रित भी होता जाता है तेल है चाहे घी है जहें कुछ भी करो घुजन भी वैसे ही है इसको गरम करके खा लेते हैं लगता है गई है वो नहीं रहता है पहले वाला जैसे इसलिए हुआ कि जहाँ जहाँ गर या तो अगनी घुशती है या फिर घुश के निकलती है उसकी खैरियत नहीं रहती है वो यानि उसकी आयुकम होती जाती है सुनिश्षी थे यह अब जहाँ जहाँ भी समझो अगनी का आश्रे है या प्रकटी करन हो रहा है निश्चे से अगनी वहाँ से निकलेगी और यदि निकलेगी तो फिर उसकी आयुचीन करेगी अब जो भी ले लो जितने भी है उसमें अपना शरीर भी आता है नहीं इसमें ठीक है नया नया होता रहता है डालते रहते हैं इसमें अगनी छुले में जैसे होता है न कि इंधन डालते रहते हैं तो वहाँ गर्मी तो बनती रहती है अगनी यदि प्रकट ना की जाए अर्थावक्ती से यह लगता है यहां उल्टी रहता है ने लेकिन यह भी आया ना कि अगनी जहां भी प्रकट होगी वहाँ वो करेगी चीन उसको दुरवल करती है यहां प्रकट यदि हो रही है तो चीन करती है अगनी यदि इसको बंद करने है तो यह जल्दी भी हो जाएगा लेकिन फ्रस्ट यह है की वो अगनी को चलने की हे प्रकट्रिया इसमें ध vents दीरे में कम होती जाती है तो फिर उसके बाद यह पूरे निकल जाती है लेकिन वो किसी कारण से फिर निकाली जाती है और निकलने के बाद अब होगा कि इसकी आयू समाप्त हो जाएगी तो इससे सूरज भी नहीं बचता है जहाँ जहाँ से अगनी निकल रही है उसकी आयू तो कम हो रही है ये सुनिश्चित है ऑगनी निकलने का मतलब ही असकी आयू कम हो ना तो पिर्थवी सेवी जैसे अगनी निकलती रहती है इसमें भी अगनी है और निकलती है दिन-राथ चाहे उज्वाला मुखी की गारण से निकलता हूँ जैसे कुवां खोते हैं जो भी गड़ा करते हैं गड़ा करते हैं तो हाँ पहले घरम होता है फिर ठंडा हो जाता है उस तान सम्लूद्नी गर्मी निकल गई उसकी तो इससे ये तो होता है कि पिर्थिवी से भी अगनी निकलती रहती है जब निकल रही है तो ठंडी हो रही है मतलब ये भी ठंडी हो रही है तो इसकी आयू कम हो रही है वो तो ततकाल मारने वाली चीज़ है वो तो पूरा भी निकला नहीं है उसका संतिलन तो ऐसे इस गए कि खंबा कम करते जो दिवार का फिर क्या होगा तो वही वाली स्थिति है ये धिरे धिरे कमसा निकलती है और कमसा इसके आयू कम करती है इसमें ऐसा देखोगी जैसे गाड़ी कोई है लो एक ही बनी है लेकिन उसका पहिया जो है लकड़ी का है तो वो कब तक चलेगा तो चलो गुरु आदिकरह जो है उसमें तो नहीं अगनी लेकिन इनका जो मूल है सुरी उसका क्या हाल होगा अगर सुरी नहीं रहेगा तो फिर क्या करेंगे ये सूरज से तो निकल रहे है न अगनी वो तो खतम होगा यह होगा वो तो नहीं बचने वाला नहीं सूरज से पहले चलो नहीं खतम हो लेकिन सूरज जब खतम होजएगा तब क्या करेंगी है यह हो करके भी क्या करेंगे नहीं रहेंगे और वैसे जो है सूरज जब तक खतम होगा न वो खतम होते होते वो आता है न एक महाभारत में गिरते गिरते मार दिया था, कौन था? महाभारत में एक युद्धा था, घट उतकच था, उपर चला जाता था उपर में ही मार दिया उसको वो गिरते गिरते कही सेंद, मतलब हजारों कितनी सेना मार डाली उसने मरने के भाग गिरा जबंपर, गिर कर कही मार दिया उसने, कितने सारे को ऐसे ही यह जो बीच के है न ग्रव पग्रव जब सूरी तूटे गा उस समय, तूटते तूटते वो बिखरेगा जब तो सारे को चोपट कर देगा उस समय, किजी को रहने नहीं देगा, केले थोड़े सांत होगा, कोई नहीं बचेगा, पिर्थी भी नहीं बचेगा, पिर्थी भी तो वैसी भूस हो जाएगा इसका, उससे पहले हो सकती हो जाएगा, इसकी अगनी निरंतर निकल रही है, निकलत निकलते दिव ऐसी डीली हो जाएगी, पिचक जाएगी यह तो, और उदर से सूरज निकल गया, इदर से पिर्थी भी निकल गया, तो बीच वाले क्या करना है, हमारा काम तो पहले हो जाएगा पूरा, हाँ अब जब सूरज नहीं रहा तो उनको रोकेगा कॉन उसमें, खीच लेगा तो उसकी क्या इस्तिति होगी, सिदे बचे रहेंगे क्या, इतने बड़े बड़े जब ठकराएंगे, नश्थ होंगे यह होंगे, बचेगा कोई नहीं फिर, वैसे यह दूसरे लोकों में जाती नहीं है, तारे, अपने वाले में ही टकरा टकरा के समाप्त हो जाते हैं, हाँ वो तो एक गिंती का मापक है वो, आदिति से हमारा जो शरीर होता है न, वो प्रेरित होता है, प्रेरित करके वो हमारी अगनी को निकालता है, उससे आयूगड़ती है हमारी, जैसे अभी रात को है, अभी इतनी फूर्ती शरीर में नहीं रहेगी इस फूर्ती, और सुर्योदे उड़ते होते आप देखेंगे कि जिगर बैठा नहीं जाएगा, अभी तो रात बर पड़े रहो, कोई बादा नहीं आएगी, नेकि सुर्योदे होने ही कोई बाद पड़े नहीं रह पाएंगे, वो प्रेजित कर देता है, वो तेजित करता है हमारे सरीर को, ऐसा वो रोज करता है, एक बार हमारा सरीर ठंडा होता है, अभी रात में जैसे होगा, निश्क्रिये होता जाता है ये, और निश्क्रिये होने के बाद फिर वो चालू करता है, इससे फिर कई चीजे निकल जाती इतने में इतना काम रोज होता है समझो कुछ मसाला इसका प्रती दिन निकलता है ऐसे करके रोज ये कम होता जाता है सब होते हैं, सारे छेन होते है इसमें तो उधारन यही है अगनी इसमें निकलने की कारण से हमारी जो एक तो है कि भोजन कर लेते हैं तो उससे लगता है कि गर्मी फिर आ गई लेकिन ये वो उधारन वाला है जिसे भठी में इंदन जोगते रहेंगे तो तो वो चालू रहेगा लेकिन उसके इंदन जाना ही बंद हो जाए उसमें तो वो क्या होगा तो हमारे शरीर में क्या हो रहा है कि देरे देरे इंजन ही बंद होगा हो इंदन ही ने इसका जाएगा जनी जो जाठ रागनी है हमारी पाचन कम होता जाता है शरीर का बाले काल में जितना तेज रहता है उतना जोबन में भी नहीं होता है मातरा तो बढ़ जाती है उसकी चोड़ाई लेकिन उतनी जाठ रागनी तिवर नहीं होती है और जोबन के बाद तो दीरे-दीरे ओ कम होने ही लग जाती है बुढ़ा पे में इतनी नहीं रहती है भूख अब जब जटरागनी कम हो गई तो भी अब उत्पन का होगी अगनी उत्पन नहीं होगी तो जब नए उत्पन होगी तो इसके जो बचे वही ठंडे होंगे और भी देरे-देरे शरीर भी ठंडा होई जाएगा यनि अपने आप हो जाएगा इसी अगनी के कारण से अगनी के कारण से ये गरम रहता है और वो अगनी का सुभाव निश्चित हो गया कि वो बैटती नहीं अपने आश्रे में उसको रोक के रखा नहीं जा सकता है बिजली को जैसे रोक के बांध के नहीं रख सकते है इसको बैटरी में दूसरा पदार्द होता है बिजली थोड़े रहती है बिजली कठी नहीं होती है उसके जो अव्यव होते है वो सक्रिय हो जाते है सबी जगव ही होता है टासफार्मर में बिजली बंती थोड़े है वो रुका मधी करता है तो उसके जो बैटरी होती है उसमें जो कुछ अव्यव होते हैं वो सक्रिय होते है उससे सक्रिय होके फिर दुबार बिजली उत्पन करने में समर्थ हो जाते है बिजली कठी नहीं होती है कभी अभी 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 होता है उसका सक्रिय होता है नहीं नहीं उसकी वो मात्रा होती है कि इतने बार ये सक्रिय हो पाएगा अगर गुशने वाला रहता ना तो खराबी नहीं होता हूँ चार्ज करते करते जैसे चार्ज अच्छ सेड होता है तो उसकी सीमा होते हैं इतने बार चार्ज होगा है उसे जादे नहीं होगा चार्ज लेकिन अगर गुशने की होती बार तो उसमें सीमा नहीं चाहिए होनी चाहिए तो जब तूटता तो बरी तूट जाता हूँ क्योंकि जिसे बोतल होता है या डिबबा है उसमें कितने बार रखो कितने बार निकालो उसका क्या अंतर पड़ता है तो डिब्बे की अपनी आई जितनी है उतनी तक चली जाएगा उतो उसमें दस बार दिन में रख दिया और दस बार निकाल दिया तो जल्दी डिब्बार तूट जाएगा ऐसा तो यह नहीं उसमें डालने निकालने का कोई अंतर नहीं पड़ता है लेकिन इसमें तो अंतर पड़ता है इतने बार तक ये चार्ज होगा उसके बाद नहीं होगा चार्ज इसका मतलब है कि उसके अभी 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 इसे से उसके अभी अभी इस धंके हैं जो सक्रिय होते बिजली के कारण से ही होते है उसके पास जा करके उसको सक्रिय करती है फिर नश्ट हो जाती है उससे नई बिजली निकलने लगती है और निकल निकल के नश्ट होती जाती है जैसे जनरेटर है ना जनरेटर चला दिया चलाने के बाद उस्तार में से कुछ मत लगाओ बिजली तो वहाँ निकल ही रही है और नस्ट होती जाती है अपने हाग अगर जोड़ देते हैं तो जलने लग जाता है बाग भीत नहीं होता है नहीं जोड़ते हैं तो वहीं से खतम होती रहती है इकटी थोड़े होती है जैसे गैस सिलंदर होता है, बटन दबाने से फिर दुवारा नहीं दिजली होता है, वही नहीं करने लग जाता है, एक बार में तो उस तरह सक्रिय हो जाता है, आगे प्रेवित करें गा उसको, तो वही है न, जैसे कमानी को कितने बार करते रहते हैं, चाबी देते हैं, देरे देरे फिर धिली हो जाते हैं, कितने कुछ करो, बहुत दिन तक नहीं चलेगी जितना करते रहो, धिली हो जाते हैं अपने आप, वही है अपनी जठागनी भी ऐसे ही होती है, धिरे देरे धिरे कम होती जाती है, जब कम होती जाएगी तो वह अगनी बनेगी नहीं फि उस रूप में शरीर और ये क्रिया जो होती है अपने आप होती है वस इसकी बिवस्था इस डंगी है करो ना करो ये तो होगा जैसे अगनी को खाना भोजन पंखा चलाओ नहीं चलाओ तो ठंड़ा होगा ऐसे शरीर का भी है कि ये तो ठंड़ा होगा ऐसे पृत्वी का है सूरी का चांद का सब का ऐसा ही है धीरे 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 अपने आप ठंड़े होते जाते हैं इस रूप में पूरा ब्रह्मान्ड जो है अपने आप एक दिन समाप्त हो जाएगा कोई नहीं बचेगा वापस तो नहीं आएगे न उसी में तो वही बात ही खतम हो गया हो तक यह कहने का मतलब है कि फिर वही बापस यानि गति बन जाती है तो लाप तो तब होगा जब फिर से वह उजा बन जाए उसी का वो तो होता ही नहीं है वही उजा तो नहीं सकता है वापस नहीं आती ना यह नहीं कर सकते कोई नहीं कर सकता उसको यह तो नियम ठीक है, यह अपने वाले में भी है, यह सारा संसार अंत में जाके प्रकृति हो जाएगा, कारण रूप में चला जाएगा, नश्ट तो नहीं होगा यह भी, लेकिन जो कारिय पदार्त है वो तो नहीं रहेगा ना, जिससे परिनाम आना है, कुछ होना है, प्रिय वहाँ सोयम नहीं आएगा, उसको फिर करने वाला करेगा तब आएगा, वैसे तो नहीं आएगा, इनके से धान्त में तो उल्टे पुल्टे से हैं, यह भी बोल देते हैं कि वह अंत में जाके नश्च नहीं होता, और यह भी कहते हैं कि अपने आप आहा ही नहीं सकता, पीर य क्या बनेगा? उर्जा बनके क्या होगा फिर? बनके तो कुछ होगा ही नहीं तो आधा दूरा ही बात हुई ना वो होना तो यह चाहिए कि कोई भी नित्य पदार्थ यदि है तो वो वापस इसमें फिर आ जाएगा उसके नित्यता दो तभी हुई ना फिर से वापस आ जाए जो यहां से घूम के वापस नहीं आता है उसको थोड़े कहते हैं वो ही आ गया जो बना है उसका मतलब है कि वो वापस आना चाहिए उसको तब तो उसके बने रहने का मतलब हुआ नहीं तो मतलब ही नहीं हुआ तो ये सब दिन बना रहेगा तो क्या करेगा उसका सब दिन इबल रहेगा ही ना कुछ होना तो एह नहीं उससे तो उनके वाले सिदांद में तो वही अदूरा पन होता है अपने वाले में है कि वो फिर से वापस किया जाएगा, बनाया जाएगा पर यहां केवर भी सिष्टा ये है कि जो बनी वी चीजें हैं नश्ट तो हो जाएगी बचाया नहीं जा सकता है इसको अकारण होगी बिना कारण से इसमें नास होई रहा है लेकिन ये चीजें करने पर फिर होती है तो जब किया जाएगा तब तो इसवर के द्वारा किया जाएगा लेकिन यहां अपने को ये लेना है कि हम इसके भरोसे नहीं बैठे रह सकते कि अभी तो है ये, तो क्या होगा, अभी ये है नहीं, ये जा रहा है, ये लगातार है कि ये रहने वाली चीज नहीं है, ये जाने वाली चीज है क्योंकि लगातार ये जा रही है, ये अगने जो निकल रही है, वो निरंतर निकल रही है, उसके निरंतर निकलने की कारण ये बस तो निरंतर ही नश्ट हो ही रही है नश्ट हो जाएगी ये नहीं है यह आग लग चुकी है जिसमें उसको नहीं कहेंगे कि नश्ट हो जाएगी तो है नश्ट हो रही है यह नहीं हो रही है का मतलब हो गई कपड़े में आप लगा दिया तो अब क्या कहेंगे कि बच जाएगा कपड़ा तो गया हो तो यह बोलते है गया हो तो लग गया हो तो जिसमें लग गया हो तो गया यह बचा हुआ है यह नहीं तो अपनी बुद्धी काम हर समें यह करती है अभी तो है जाएगी बाद में कभी जाएगी पर अभी तो है पर ऐसा नहीं है नहीं बस तो तो यह नहीं है अभी है अगर यह कह रहे हैं तो अबसर है कह लो जो अपने को करना है जो अपना कारिय सेस है जो प्रियोजन है उसके लिए अभी अबसर है ये तो कह सकते हैं ये कहना तो ठीक है लेकिन अभी ये है ये कहना ठीक नहीं है ये तो जा रहा है ये नहीं है बचा नहीं है ये ये तो जा रहा है जाते जा रहा है ऐसी बुद्धी बना करके चलने चाहिए या ये बुद्धी पूरे संसार के विशे में रखना चाहिए अपने शरीर के विषय में, प्रिथिवी के विषय में, सूरी चांद जोबी है, समस्त बर्मार्ट सबी के विषय में ये बुत्ती रखनी चाहिएगी, निरंतर जाने वाले हैं, और जा रही है तो इसलिए जितने काल का इतना है ये बचा हुआ वो हमारा के वाद अवसर मात रहे उस अवसर में हमको अपना कारी प्रियोजन पूरा कर लेना चाहिए ऐसे इनको बिचारना सोचना चाहिए